Jai shri Krishna. कैसे हैं आप सभी लोग? I hope आप सभी लोग स्वस्थ होंगे और अपना ध्यान रख रहे होंगे और अपने अपनों का ध्यान रख रहे होंगे। आपका बहुत बहुत स्वागत है आपके चैनल spiritual love 222 में। डियर, हम ईश्वर से प्रार्थना करते हैं आपकी जो भी विषय है वो सारी विशेष पूरी हो जाएं, आप जो चाहते हैं वो सब आपको मिले, आपकी लाइफ में, आपकी फैमिली में सब कुछ पॉजिटिव हो। Dear, thank you so much इतना ढेर सारा प्यार देने के लिए, इतनी पॉजिटिव कमेंट करने के लिए thank you, thank you so much. आप सभी का दिल से बहुत बहुत आभार। डियर, आज हम इस टॉपिक पे रीडिंग करने वाले हैं कि आप उन्हें भूल क्यों नहीं पाते हैं, आपको उनकी इतनी याद क्यों आती है, क्या वजह है और उनकी करंट फीलिंग्स क्या है, वो आपके बारे में क्या सोच रहे हैं। आपके जो पार्टनर हैं, आप जिनके बारे में भी सोचते हैं, जिनके बारे में बहुत याद करते हैं, जो हर टाइम आपको बहुत याद आते हैं, आप उन्हें भूल नहीं पाते हैं, तो आप उनके बारे में सोच करके एक पाइल चूज़ कर लीजिए, फिर आप अपनी रीडिंग देखिए। लेकिन डियर, आपको पॉजिटिव रहना है, नेगेटिव नहीं होना है, ठीक है। Jai shri Krishna. Jai shri Krishna. Option number 1, कैसे हैं आप? I hope आप स्वस्थ होंगे और अपना ध्यान रख रहे होंगे और अपने अपनों का ध्यान रख रहे होंगे। आपका बहुत बहुत स्वागत है आपके चैनल स्पिरिचुअल लव 222 में। हम ईश्वर से आपके लिए प्रार्थना करते हैं आपकी जो भी विषय है वो सारी विशेष पूरी हो जाए, आप जो चाहते हैं वो सब आपको मिले, आपकी लाइफ में, आपकी फैमिली में सब कुछ पॉजिटिव हो। डियर, पहले हम बात कर लेते हैं आपके बर्थ मंथ की। आपका बर्थ मंथ हो सकता है जनवरी, जुलाई, मार्च, अप्रैल, अक्टूबर, नवंबर, अगस्त। डियर, ये आपका बर्थ मंथ हो सकता है। अब हम आपको बता देते हैं आपकी डेट ऑफ बर्थ या फिर आपके पार्टनर की भी हो सकती है, जिनके बारे में सोच करके आप ये रीडिंग देख रहे हैं। किसी भी महीने की 15 तारीख, 17 तारीख, 9 तारीख, 8 तारीख, 19, 20, 25, 26, 7, 3, 2, 13, 15। डियर, अब हम बता देते हैं आपको आपके नेम का फर्स्ट लेटर। आपके नेम का फर्स्ट लेटर हो सकता है S, H, A, V, D, C, W, N, G, Z, O. Dear, ये आपके नेम का फर्स्ट लेटर हो सकता है। अगर ये आपसे नहीं मैच होता है तो आप पूरी रीडिंग देख सकते हैं। अगर उसकी कंडीशन मैच होती है तो भी आप पॉजिटिव हो सकते हैं। लेकिन डियर, अगर आपसे नहीं रीडिंग मैच होती है तो आप पाइल दूसरा भी सुन सकते हैं। अगर आपसे रीडिंग नहीं मैच होती तो आप रीडिंग को वहीं पे छोड़ दीजिए, लेकिन आप पॉजिटिव रहिए, नेगेटिव मत होइए। डियर, जिनके बारे में सोच करके आप ये रीडिंग देख रहे हैं, बहुत स्ट्रॉन्ग एनर्जी है कि कुछ लोगों का नो कॉन्टेक्ट है अभी, अभी नो कांटेक्ट है, आपकी आपके पर्सन से बात नहीं हो रही है, वो आपसे बात नहीं कर रहे होंगे या फिर आप उनसे बात नहीं कर रहे होंगे। और कुछ लोग ऐसे हैं जो बिना बात के ही मतलब बात नहीं कर रहे हैं। हो सकता है कि उन्होंने अचानक से आपसे बात करना बंद कर दिया हो, अभी कुछ टाइम हुआ हो, कुछ दिन हुए हों या फिर कुछ महीने हुए हों, अचानक से उन्होंने आपसे बात करना बंद कर दिया और आपको कुछ बताया भी नहीं। तो बहुत स्ट्रॉन्ग एनर्जी है कि वो किसी बात से बहुत मजबूर हैं, किसी बात से बहुत मजबूर हैं। आपके नज़रिए से तो उन्होंने अचानक से आपसे बात करना बंद किया, आपको कॉल मैसेज नहीं कर रहे, आपको कॉल मैसेज पिक नहीं कर रहे हैं, आपसे मतलब बात नहीं कर रहे, आप उन्हें कॉल कर रहे हैं वो कॉल आपकी रिसीव नहीं कर रहे, आपको मतलब ऐसा दिखा रहे कि वो आपसे बात नहीं कर रहे, लेकिन डियर वो किसी चीज़ से मजबूर हैं। आपको उनके सपने भी बहुत आ रहे होंगे, आप बहुत ज़्यादा नेगेटिव सोच रहे होंगे, बहुत सारे बुरे बुरे ख्याल विचार आपके मन में आ रहे होंगे कि ऐसी क्या बात हो गई है। मतलब वो अगर आपको बहुत अच्छा रिश्ता है, वो आपसे बहुत अच्छे से बात करते थे, कोई ऐसी नेगेटिव वाली बात भी नहीं हुई है, कोई लड़ाई झगड़ा भी नहीं हुआ है, अचानक से उन्होंने बात करना बंद कर दिया है, तो आप बहुत कुछ नेगेटिव सोच रहे हैं। तो डियर आप सोच नहीं रहे हैं, उनकी एनर्जी आपको मिरर कर रही है, उनकी एनर्जी आपको महसूस हो रही है। कुछ लोग ऐसे हैं जो अपने पार्टनर को बहुत अच्छे से समझते हैं और कई बार उन्होंने अपने पार्टनर से बात कोई बोली है तो वो बात सही हुई है। उन्होंने अगर उनसे बोला है कि आपके कोई टेंशन है, तो जब उन्होंने बात किया है आपसे तो आपको पता चला कि हाँ ये बात सही है, उन्हें टेंशन है, कोई बात हो गई है। आपको पहले से ही पता चल जाता है उनकी लाइफ में कोई टेंशन है या फिर कोई खुशी है, आपको जैसे महसूस होने लगता है। और आप जब बात करते हैं तो आपकी बात सच निकलती है। तो डियर आपको बहुत सारी चीज़ें पहले से महसूस हो जाती हैं, तो आपको ऐसे ही सारी चीज़ें महसूस हो रही हैं। आप उन्हें सोचते हैं एक बार कि अब भूल करके ज़िंदगी में आगे बढ़ते हैं, लेकिन फिर भी आप भूल नहीं पाते हैं। हो सकता है कि उनकी शादी हो गई हो, क्योंकि कुछ लोगों के पार्टनर की एनर्जी ऐसी दिख रही है कि उनकी शादी हो गई है या फिर आपकी शादी हो गई है, तो आप उन्हें भूल करके बढ़ना तो आगे चाहते हैं, लेकिन आप उन्हें भूल नहीं पा रहे हैं। आप उन्हें भूल नहीं पा रहे हैं क्योंकि आपका रिश्ता थ्री डी लेवल पे नहीं है, आपका रिश्ता फाइव डी लेवल पे है। फाइव डी लेवल पे वो लोग होते हैं जो सोल लेवल पे होते हैं, जो सोल लेवल पे रिश्ता होता है, शारीरिक लेवल पे रिश्ता नहीं होता है। आप उनसे दूर हैं, वो आपसे दूर हैं, आप उन्हें नहीं देख रहे, वो आपको नहीं देख रहे, आप दोनों एक दूसरे से बात भी नहीं कर रहे, लेकिन फिर भी उनके सपने, उनकी बातें, उनके विचार आप तक पहुंच जाते हैं। आपको उनकी एनर्जी मिरर करने लगती है, आपको हर एक चीज़ महसूस होने लगती है। आपका रिश्ता फाइव डी लेवल पे है।
आप उनसे सोल लेवल पे जुड़ चुके हैं। आप उनसे बात करें या फिर ना करें, लेकिन आपकी आत्मा उनसे जुड़ चुकी है। आप स्पिरिचुअल लेवल पे उनसे जुड़ चुके हैं, सोल लेवल पे आप उनसे जुड़ चुके हैं और आपके पार्टनर आपको बहुत याद कर रहे हैं। हो सकता है कि उनकी लाइफ में कोई बहुत बड़ी प्रॉब्लम हो, हो भी सकता है और इसमें दिख भी रहा है कि उनकी लाइफ में कोई प्रॉब्लम है। हो सकता है करियर को लेकर हो या फिर फैमिली को लेकर हो। कुछ लोगों के पार्टनर के बीच में तो फैमिली को लेकर बहुत प्रॉब्लम है, इस वजह से वो आपसे बात नहीं कर रहे। अगर आपकी शादी और उनकी शादी नहीं हुई है तो उनकी फैमिली किसी चीज़ की वजह से बहुत उन्हें फोर्स कर रही है, या फिर इनकी फैमिली आपको एक्सेप्ट नहीं करना चाहती है। इनकी फैमिली चाहती है कि उनकी शादी उनकी मर्ज़ी से हो, आपसे ना हो। तो इस वजह से ये अपनी फैमिली को भी कुछ नहीं बोल पा रहे हैं, आपको भी कुछ नहीं बोल पा रहे हैं। ये बहुत मजबूर है, बहुत ज़्यादा मजबूर है। और आप सोचते भी हैं एक बार कि ये आपसे बात नहीं कर रहे हैं और कुछ भी ठीक नहीं हो रहा है, तो आप सोचते हैं कि इस रिश्ते से मूव ऑन करते हैं। हो सकता है काफ़ी टाइम से ये आपसे बात ना कर रहे हो, आप इनका इंतज़ार कर रहे हो, ये आपसे दूर होने की कोशिश कर रहे हैं। वो सोचते हैं कि आप ज़िंदगी में आगे बढ़ जाएं, वो खुद को बुरा साबित करके आपसे दूर हो रहे हैं, लेकिन आप भी इन्हें भूल नहीं पा रहे हैं। चाहते हैं आप इन्हें मूव भूल करके अपनी ज़िंदगी में आगे बढ़ना, इस रिश्ते से मूव ऑन करना, लेकिन फिर भी आप कर नहीं पा रहे हैं, आप इन्हें भूल नहीं पा रहे हैं। इनकी याद आपको आती है, आप चाह करके भी इनको भूल नहीं पाते। तो वो इसीलिए आप इन्हें भूल नहीं पाते हैं क्योंकि ये बहुत दर्द में है, बहुत टेंशन में है, बहुत पेनफुल एनर्जी है इनकी। ये ऐसे खुद को लाचार सा महसूस कर रहे हैं, बिल्कुल अकेला है। बहुत लोग इनके आसपास, इनकी फैमिली के लोग हो सकते हैं, इनके रिलेटिव हो सकते हैं, इनके फ्रेंड हो सकते हैं, बचपन के फ्रेंड हो सकते हैं, लेकिन डियर फिर भी ये अकेला महसूस कर रहे हैं। आप समझ लीजिए कि आप इनके हीलर हैं। इनकी लाइफ में पहले भी कभी कोई प्रॉब्लम आती थी तो यह आपसे बात करके खुद को हील कर लेते थे। इन्हें बहुत पॉजिटिव महसूस होता है। आप बहुत पॉजिटिव पर्सन हैं, आपके ऑरा से ही ये हील हो जाते हैं। आपका ऑरा इतना पॉजिटिव है, आप इतने पॉजिटिव सोल हैं कि आपसे बात करने के बाद कोई भी इंसान कितने भी टेंशन में हो, लेकिन उसे बहुत सुकून मिलता है, बहुत हील हो जाता है, उसकी जो भी प्रॉब्लम होती है वो ख़त्म हो जाती है। तो डियर, इनके हीलर थे आप। जब आपसे ये बात करते थे, किसी की भी प्रॉब्लम हो, ऐसा नहीं कि आपके रिश्ते की कोई प्रॉब्लम हो, इनकी फैमिली की प्रॉब्लम हो, करियर की प्रॉब्लम हो, फ्रेंड की प्रॉब्लम हो, किसी की भी प्रॉब्लम हो, लेकिन डियर ये आपसे बात करके खुद को बहुत पॉजिटिव महसूस करते थे। तो अभी इनके पास ऐसा कोई पर्सन नहीं है।
अभी इनके पास कोई ऐसा पर्सन नहीं है तो डियर ये आपको याद करते हैं, बहुत ज़्यादा ये आपको याद करते हैं कि इनकी लाइफ में कोई प्रॉब्लम है, हो सकता है इनकी फैमिली में कोई बीमार हो या फिर कोई बात हो, बहुत ज़्यादा टेंशन वाली बात हो, लेकिन ये आपसे बात नहीं कर रहे हो, तो डियर ये आपको बहुत याद कर रहे हैं, ये आपको बहुत मिस कर रहे हैं कि काश आप इनकी ज़िंदगी में होते, काश ये आपसे बात कर रहे होते, काश सब कुछ ठीक होता, तो ये इतनी टेंशन में ना होते, आपसे बात करके भी सुकून महसूस हो जाता। तो ये आपके बारे में याद करके और ज़्यादा रोते हैं, बहुत ज़्यादा मतलब डीपली आपसे कनेक्ट है। तो अगर ये आपको याद करके रोते हैं, आपके बारे में सोचते हैं, तो आप तक वो एनर्जी पहुंच जाती है। कुछ लोग हैं जिन्होंने अपना ईगो बरकरार रखा था, कुछ लोग हैं जैसे कभी-कभी होता है ना कि किसी को किसी के प्यार का एहसास नहीं होता, लेकिन बहुत देर बाद उसे एहसास हो जाता है, या तो खोने के बाद या तो फिर बिछड़ने के बाद एहसास हो ही जाता है। तो उन्होंने अपने ईगो की वजह से आपसे बात नहीं की होगी, उन्होंने आपको छोड़ा होगा किसी वजह से, या फिर किसी अच्छे पर्सन उनके हिसाब से होंगे उसकी वजह से आपको छोड़ा होगा। हो सकता है कि आप ज़्यादा स्टेबल ना हो, आपकी फैमिली की आर्थिक स्थिति ठीक ना हो, तो इन्होंने बहुत अच्छा पर्सन देख करके अपनी फैमिली की मर्ज़ी से या फिर किसी और के लिए आपको छोड़ करके गए हों। तो डियर ये अब बहुत पछता रहे हैं, अपने ईगो की वजह से ये आपसे कुछ कह नहीं पा रहे होंगे, आप ये समझ लीजिए, लेकिन ये आपको याद करके बहुत रो रहे हैं। अकेले में ये सिर्फ रो करके अपने वक्त गुजारते हैं, बहुत रो रहे हैं। इनकी एनर्जी बहुत ज़्यादा पेनफुल है, बहुत ही ज़्यादा पेनफुल है, और ये सोचते हैं कि आपसे बेहतर इनकी ज़िंदगी में अब कोई नहीं आएगा। ये बहुत पैसा कमा सकते हैं, बहुत नाम कमा सकते हैं, बहुत कुछ पा सकते हैं, लेकिन सच्चा इंसान इन्हें लगता है कि अब मुझे नहीं मिलेगा, खो दिया। इन्हें लगता है कि सच्चा इंसान पाने का ऑफ़र एक ही बार ज़िंदगी में आता है और एक बार अगर उसे खो दिया तो फिर दोबारा नहीं आता। तो इन्हें बहुत ज़्यादा तकलीफ़ होती है कि आपको इन्होंने खो दिया है किसी मजबूरी की वजह से या फिर अपनी गलती की वजह से, तो ये बहुत पछताते हैं, बहुत ज़्यादा पछताते हैं। आपको याद करके रो रहे हैं। हो सकता है कि आप सोशल मीडिया पे हो तो आपकी पिक्चर वगैरह ये देख के बहुत रोते हैं और बहुत मिस करते हैं आपको, वो पुरानी बातें बहुत मिस करते हैं। तो डियर ये आपको बहुत मैनिफेस्ट कर रहे हैं, एक तरह से बहुत ज़्यादा मैनिफेस्ट कर रहे हैं। इनकी जो एनर्जी है वो बहुत स्ट्रॉन्ग क्रिएट होती है। ये आपको बहुत स्ट्रॉन्ग तरीके से याद करके रोते हैं, आपकी बातों को याद करके रोते हैं, इसलिए डियर आप तक इनकी बात पहुंच जाती है। आप अचानक से इनके बारे में सोचने लगते हैं, इनको याद करने लगते हैं, इनकी तरफ बढ़ने लगते हैं, आपकी एनर्जी एकदम से बेचैन सी महसूस करने लगती है। तो वो इसीलिए होता है क्योंकि आप इनसे जुड़ चुके हैं और ये बहुत स्ट्रॉन्ग एनर्जी आपके लिए क्रिएट करते हैं। ये आपसे बोले या फिर ना बोले, आप हो सकता है कि आपसे ये अब बात ना कर पाएँ, लेकिन डियर ये आपको याद करके बहुत रोते हैं।
बहुत ज़्यादा आपको याद करके रोते हैं और डियर ये आपसे मिलना चाहते हैं। इन्हें लगता है कि काश आपसे एक बार मिल पाते। हो सकता है कि कुछ लोगों के पार्टनर ने कोई गलती की हो तो फिर आपने ही उन्हें ब्लॉक कर दिया हो, आपने उनसे दूरियां बना ली हो, आपने सोचा हो कि अब इनसे बात नहीं करना, इन्हें छोड़ करके आप अपनी ज़िंदगी में आगे बढ़े हो, काफ़ी मौके दे चुके हो, लेकिन डियर फिर भी ये सुधरे ना हो। तो डियर ये एक बार आपसे मिलना चाहते हैं, अपनी गलतियों के लिए माफ़ी मांगना चाहते हैं। और जो आप चाह करके इन्हें भूल नहीं पाते वो इसीलिए नहीं भूल पाते हैं क्योंकि ये आपको बहुत ज़्यादा पॉजिटिव मानते हैं। अब आपके प्यार का एहसास इन्हें हो चुका है और ये आपको याद करके रोते हैं। कुछ लोग हैं जो फाइव डी लेवल पे जुड़ चुके हैं अपने पर्सन से, तो वो इस जन्म के पार्टनर नहीं है, वो अगले कई जन्मों के पार्टनर हैं। आपके ये ट्विन सोल हो सकते हैं, क्योंकि ट्विन सोल में ज़रूरी नहीं है कि शादी ही हो, शादी हो ये ज़रूरी नहीं होता है। वो साथ रहते हैं, बात करते हैं, स्पिरिचुअल जर्नी में आगे बढ़ते हैं, वो आपको स्पिरिचुअल जर्नी से जोड़ते हैं, मेडिटेशन से जोड़ते हैं, स्पिरिचुअल बनाते हैं, बहुत कुछ आपको पॉजिटिव सिखाते हैं या फिर आप उन्हें सिखाते हैं। लेकिन डियर अगर शादी नहीं हुई तो इसका मतलब ये नहीं कि आप ट्विन सोल नहीं है। तो कुछ लोग हो सकता है ट्विन सोल हो या फिर सोलमेट हो, तो डियर इनसे आपका इस जन्म का रिश्ता नहीं है, इनसे आपका सोल लेवल का रिश्ता है। आप इनकी सोल से जुड़े हैं कई जन्मों से, तो इस वजह से डियर इनकी एनर्जी आपको मिरर करती है। आप फाइव डी लेवल पे इनसे जुड़े हुए हैं, इनसे आपकी बातें होती हैं जो आपको सपने के माध्यम से आती होंगी या फिर इंट्यूशन के माध्यम से आपको महसूस होती होंगी। तो डियर ये आपके कई जन्मों के साथी हैं, इस जन्म के नहीं है। किसी वजह से अगर आप बिछड़ गए हैं या फिर अभी आप बिछड़े नहीं हैं, आपकी बात हो रही है, तो भी डियर आप समझ लीजिए कि इनसे आपको बहुत पॉजिटिव रिश्ता है। हो सकता है कि आप ना भी बिछड़े हो, आपकी बात होती हो, अभी आपका रिश्ता बहुत खूबसूरत हो, तो डियर आप अगर मेडिटेशन करेंगे तो आपकी शादी इनसे हो जाएगी, आपकी शादी इनसे हो जाएगी। वरना ऐसे रिश्तों में बहुत सारे इशू आते हैं, बहुत सारे family issue, religion issue, intercaste issue, बहुत इशू आते हैं। अगर डियर आप मेडिटेशन करेंगे तो आपकी शादी इनसे हो जाएगी और बहुत कुछ पॉजिटिव रहेगा, ठीक है। और डियर इनसे जो आपका रिश्ता है, जो आप मतलब इन्हें भूल नहीं पाते हैं, तो वो सोल लेवल पे है, इस वजह से आपको इनकी एनर्जी मिरर करती है। हो सकता है कि इनके बहुत ज़्यादा कार्मिक रिश्ते हों, कार्मिक हो, मतलब जो इनकी लाइफ में हो, इस वजह से ये आपसे दूर हो गए हों किसी भी वजह से, तो डियर ये अब बहुत ज़्यादा पेनफुल स्थिति में है और ये आपको याद करते हैं। याद ये करते हैं, आपके लिए बहुत पॉजिटिव एनर्जी क्रिएट करते हैं, इसीलिए इनकी याद आपको अचानक से आने लगती है और आप इन्हें भूल नहीं पाते हैं।
ये कारण है आप इन्हें नहीं भूल पाते हैं और ये आपके लिए बहुत पॉजिटिव है। आप इनके लिए अगर एक बार चाहते हैं इनकी तरफ बढ़ना, इन्हें मौका देना, तो आप दे सकते हैं, क्योंकि अब इनकी जो भी एनर्जी है आपके लिए पॉजिटिव है, पॉजिटिव वाली है, बहुत स्ट्रांग है कि अब इन्हें अपनी गलती का एहसास है। अगर ये आपसे मौका मांग रहे हैं, आप इन्हें मौका देना चाहते हैं तो दे सकते हैं। अब ये आपके लिए बहुत पॉजिटिव सोचते हैं, अब इन्हें अपनी सारी गलतियों का एहसास हो चुका है। डियर, इनकी जो फीलिंग्स है वो आपसे मिलने वाली है, ये आपसे मिलना चाहते हैं, अपनी गलती की माफ़ी मांगना चाहते हैं, आपसे बात करना चाहते हैं और ये आपसे अब सच्चा वाला प्यार करते हैं। और अगर किसी की वजह से आपका रिश्ता नहीं पूरा हो पाया है, टूट गया है, ख़त्म हो गया है, आपकी शादी कहीं और हो गई है या फिर इनकी शादी कहीं और हो गई है, तो अब ये ऐसे लोगों को पसंद नहीं करते हैं। अगर इन्होंने किसी और की बातों में आकर के आपको छोड़ा है तो ये बहुत पछताते हैं, बहुत ज़्यादा। कहते हैं ना कर्मा जो है वो मिलता ज़रूर है। तो हो सकता है पहले इन्होंने आपके साथ बुरा किया हो, बहुत गलत किया हो, आपको बहुत कुछ उल्टा सीधा सुनाया हो, बहुत कुछ नेगेटिव किया हो, आप ही इस दर्द से निकले हों, तो वही चीज़ अब इनकी ज़िंदगी में वापस आ रही है और इन्हें इस चीज़ का एहसास भी हो रहा है। इन्हें इस चीज़ का एहसास हो रहा है कि मेरा कर्मा ही मेरी ज़िंदगी में वापस आ रहा है। तो डियर, इन्हें अब अपनी गलती का बहुत अच्छे से एहसास है और ये आपकी ज़िंदगी में वापस आना चाहते हैं, लेकिन ये चाहते हैं कि आप इन्हें माफ़ कर दें। ऐसा नहीं है कि जैसे आप इन्हें माफ़ ना करें, अगर आप इन्हें एक्सेप्ट नहीं करना चाहते तो आप इन्हें माफ़ कर दें एक बार, ये आपके माफ़ी मांगना चाहते हैं। डियर, ये अब आपके लिए बहुत पॉजिटिव फीलिंग्स रखते हैं, आपको याद करके रोते हैं और अगर आपको पाने के चांस इन्हें मिलते हैं, मौके इन्हें मिलते हैं, तो ये गंवाना नहीं चाहते हैं, ये किसी भी कीमत में आपको खोना नहीं चाहते हैं। अब इन्हें पता हो गया है आपकी कीमत का। आप भी पॉजिटिव रहिए, नेगेटिव मत होइए और इनसे आपका रिश्ता ट्विन सोल का भी हो सकता है। अगर आपके पार्टनर से आपके रिश्ते बहुत अच्छे हैं, किसी मजबूरी की वजह से आप अलग हो गए हैं या फिर आपने खुद उन्हें दूर किया है अपनी फैमिली की वजह से, आपकी फैमिली ना मान रही हो या फिर उनकी फैमिली ना मान रही हो, आपने इनसे दूरी बना ली हो, तो डियर ये आपको याद करके रोते हैं। इन्हें लगता है कि आपके बिना ज़िंदगी में कभी कुछ हो नहीं सकता, आपके बिना ये जीने के बारे में खुशी से सोच भी नहीं सकते हैं। डियर, ये आपसे बहुत पॉजिटिव वाला प्यार करते हैं, ये आपके लिए बहुत पॉजिटिव सोचते हैं, ये आपको याद करते हैं, आपको याद करके रोते हैं, इसीलिए अचानक से आपको इनके सपने आते हैं, इनकी याद आने लगती है। इनके नाम का कोई पर्सन आपको दिखता है तो तुरंत आपको इनकी याद आने लगती है। अगर आप कहीं जाते हैं तो इनके जैसा कोई इंसान दिखता है तो आपको तुरंत इनकी याद आने लगती है। तो आप ये समझ लीजिए कि सोल लेवल पे हैं आप इनके साथ, इस वजह से आप इनको तुरंत याद करने लगते हैं। ये आपके लिए कोई एनर्जी बहुत स्ट्रॉन्ग सी क्रिएट करते हैं जो इन्हें नहीं पता, ये आपको याद करते हैं, वो एनर्जी आप तक आ जाती है। डियर, ये कहीं ना कहीं आपको मैनिफेस्ट भी कर रहे हैं, आप चाह करके भी इन्हें भूल नहीं पाते हैं क्योंकि ये बहुत स्ट्रॉन्ग एनर्जी आपके लिए क्रिएट करते हैं।
डियर, आपको पॉजिटिव रहना है, नेगेटिव नहीं होना है। अगर आप इनके साथ ज़िंदगी में आगे बढ़ना चाहते हैं तो आप बढ़ सकते हैं, क्योंकि अब इन्हें अपनी गलती का एहसास हो चुका है। और जब एक बार किसी को अपनी गलती का एहसास हो जाए तो फिर वो कभी दोबारा वैसी गलती नहीं करता। कुछ लोग होते हैं जो दिखावा करते हैं कि हाँ गलती का एहसास हो गया, लेकिन उन्हें गलती का एहसास नहीं होता है। उन्हें इस चीज़ का एहसास हो जाता है कि हाँ ये इंसान मेरे मतलब का है, ये इंसान मेरे काम का है, ये इंसान मेरे हाथ से जाना नहीं चाहिए। लेकिन जो प्योर तरीके से अगर गलती का एहसास हो जाता है तो वो इंसान दोबारा वो गलती नहीं करता है। तो डियर, ऐसा ही इनको एहसास हो चुका है, ये दोबारा ऐसी गलती नहीं करेंगे। और अगर ये आपसे दूर हो गए हैं, इनकी शादी हो गई है, तो ये बहुत ज़्यादा दर्द में है, बहुत ज़्यादा तकलीफ़ में है और ये किसी से अपने दर्द को बता भी नहीं पा रहे हैं। दुनिया के सामने हंसते हैं लेकिन ये अकेले में बहुत रोते हैं, बहुत ज़्यादा रोते हैं। डियर, ये आपको बहुत याद करते हैं, बहुत ज़्यादा या बहुत ज़्यादा ही ये आपको याद करते हैं और आपके लिए बहुत कुछ सोचते हैं। एक बार ये आपसे बात करना चाहते हैं, इन्हें लगता है कि काश एक बार आपसे बात हो जाती। हो सकता है आप रील्स वगैरह बनाते हो, ऑनलाइन हो आप, तो ये आपको नई नई आइडियो से देखते भी हैं और ये आपको बहुत ज़्यादा चाहते हैं। आज भी आपको ये बहुत ज़्यादा चाहते हैं। किसी भी मजबूरी की वजह से ये दूर हो गए हैं, लेकिन आपका प्यार इनके दिल से अभी ख़त्म नहीं हुआ है। ये आज भी आपको उतना ही चाहते हैं, बल्कि उससे ज़्यादा चाहने लगे हैं। ये आपसे बहुत प्यार करते हैं, बहुत ही ज़्यादा आपसे प्यार करते हैं और ये सोचते हैं कि हमेशा आप अपनी ज़िंदगी में खुश रहें, आपकी लाइफ में कभी कोई तकलीफ़ ना आए। डियर, आप भी इनके लिए बहुत पॉजिटिव सोचते हैं और ये भी आपके लिए बहुत पॉजिटिव सोचते हैं। कभी-कभी कुछ लोग ऐसे लोग ज़िंदगी में आ जाते हैं जिनसे उम्र भर का तो साथ नहीं होता, कुछ पल का ही साथ होता है, लेकिन वो भुलाए नहीं जाते हैं। तो इसी तरह वाला इनका इससे आपका रिश्ता है। अगर ये आपसे बिछड़ गए हैं, आप इन्हें चाह करके भी भुला नहीं सकते, क्योंकि इनसे आपका सोल का कनेक्शन हो चुका है, स्पिरिचुअल कनेक्शन हो चुका है। हो सकता है कि आप इनके लिए बहुत मेडिटेशन भी करते हो, इन्हें हील करने की कोशिश करते हो, बहुत कुछ पॉजिटिव करते हो, आपको जो महसूस होता हो। तो डियर, आप चाह के भी इन्हें भूल नहीं सकते। अपनी ज़िंदगी में आप आगे बढ़ सकते हैं, अपने आप को बिजी रख सकते हैं, लेकिन आप इन्हें भूल नहीं सकते हैं। तो डियर, कुछ रिश्ते होते हैं जो इस जन्म के नहीं, कई जन्मों के होते हैं, तो सोल लेवल पे उनसे रिश्ता बना ही रहता है और इस वजह से वो महसूस करते रहते हैं आपको और आप उनको। तो डियर, आप इन्हें भूल नहीं सकते, खुद को बिज़ी रख सकते हैं, लेकिन होता है ना कि दिल से बिल्कुल वो इंसान निकल गया, भूल गए, अब उसे याद नहीं, तो ऐसा नहीं कर सकते आप, क्योंकि इनसे आपका सोल का कनेक्शन है। आप अपना ध्यान रखिए और अपने अपनों का ध्यान रखिए। कौन क्या कहता है इस बारे में बिल्कुल मत सोचिए। सोचने का काम लोगों का है, लोगों को करने दीजिए। आप तो मेडिटेशन करिए और पॉजिटिव रहिए। आपको मेडिटेशन करने की बहुत ज़रूरत है, इसलिए मेडिटेशन आप ज़रूर करिएगा। मंत्रा चैंटिंग भी कर सकते हैं।
और पॉजिटिव रहिएगा। अगर डियर आपको हमारा ये रीडिंग पसंद आया है तो आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। आपके प्यारे प्यारे कमेंट हमें बहुत मोटिवेट करते हैं आगे और नए वीडियो बनाने के लिए। अगर डियर आप इस चैनल पर नए हैं, आपको हमारा वीडियो पसंद आया है तो आप इस वीडियो को लाइक कर सकते हैं, शेयर कर सकते हैं, इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। ऐसा करके आप हमें मोटिवेट कर सकते हैं आगे और नए वीडियो बनाने के लिए। जय श्री कृष्णा।
Jai shri Krishna. Option number two, कैसे हैं आप? I hope आप स्वस्थ होंगे और अपना ध्यान रख रहे होंगे और अपने अपनों का ध्यान रख रहे होंगे। आपका बहुत बहुत स्वागत है आपके चैनल स्पिरिचुअल लव ट्रिपल टू में। हम ईश्वर से आपके लिए प्रार्थना करते हैं आपकी जो भी विश है वो सारी विशेष पूरी हो जाएं, आप जो चाहते हैं वो सब आपको मिले, आपकी लाइफ में, आपकी फैमिली में सब कुछ पॉजिटिव हो। डियर, पहले हम बात कर लेते हैं आपके बर्थ मंथ की। आपका बर्थ मंथ हो सकता है जून, जुलाई, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, अप्रैल। डियर, ये आपका बर्थ मंथ हो सकता है। अब हम आपको बता देते हैं आपका डेट ऑफ बर्थ। आपकी डेट ऑफ बर्थ हो सकती है किसी भी महीने की दो तारीख, चार तारीख, पाँच तारीख, नौ तारीख, सात तारीख, पंद्रह तारीख, ग्यारह, पच्चीस, तेईस, बीस, तीन, दो हो सकती है। डियर, बहुत स्ट्रांग है जो दो तारीख है। डियर, अब हम आपको बता देते हैं आपके नेम का फर्स्ट लेटर। आपके नेम का फर्स्ट लेटर हो सकता है T U M Y W S A N D H I R E B A V. Dear, ये आपका नेम का फर्स्ट लेटर हो सकता है, आपका भी हो सकता है और जिनके लिए आप ये रीडिंग देख रहे हैं उनका भी हो सकता है। उन्हें आप भूल क्यों नहीं पाते हैं, वही आपको क्यों याद आते हैं, आप चाह करके भी उन्हें क्यों नहीं भूल पाते हैं। कुछ लोग हैं जिनके पार्टनर ने बहुत तकलीफ़ दी है, बहुत तकलीफ़ दी है, या फिर किसी के लिए भी ऐसे इंसान के लिए आप देख रहे हो कि जिसे आप भूल नहीं पाते हैं। कुछ लोग हैं जिनके पार्टनर ने उन्हें बहुत तकलीफ़ दी है, बहुत कुछ आपको सुनाया है, बहुत कुछ आपको टॉर्चर किया है, बहुत कुछ। कुछ लोगों के पर्सन ने तो ज़िंदगी भर के लिए कुछ ऐसे नाम इल्ज़ाम लगा दिए हैं जिससे आप कभी शायद निकल नहीं सकते। आप चाहते तो हैं बिल्कुल उसे भूल जाना, लेकिन कभी-कभी कुछ चीज़ें, कुछ बातें होती हैं जो कभी नहीं बदलती हैं। कुछ लोगों के पर्सन ने उनके ऊपर कुछ इल्ज़ाम लगाया है। हो सकता है कि उन्होंने आपको धोखा दिया हो, फिर आपको बदनाम भी किया हो, आपको बहुत कुछ नेगेटिव बोला हो, लोगों से आपके बारे में बहुत कुछ बोला हो, आपको गलत दिखाया हो, या फिर हो सकता है कि आपका उनका रिश्ता हो तो उन्होंने आपके बारे में बहुत कुछ लोगों से बता दिया हो, तो बहुत सारे लोग आपको गलत बोलते हों।
तो आप चाहते हैं कि आप उस चीज़ों को भूल करके ज़िंदगी में आगे बढ़ें, आप कोशिश भी बहुत कर रहे हैं, लेकिन आप नहीं बढ़ पाते हैं। आपके जख्म इतने गहरे हैं जो अभी तक भरे नहीं हैं। ज़रूरी नहीं होता है कि वक्त के साथ हर एक चीज़ बदल जाती है। कभी-कभी कुछ जख्म इतने गहरे होते हैं जो वक्त के हिसाब से भी नहीं भरते हैं। वक्त कितना भी बीत जाए लेकिन वो जख्म वैसे के वैसे ही होते हैं, भरते नहीं हैं। तो कुछ लोग हैं जिन्होंने अपने पार्टनर से या फिर जिनके लिए भी आप ये रीडिंग देख रहे हैं, उनसे आपने बहुत गहरा धोखा खाया है। किसी चीज़ से बहुत ज़्यादा आपको हर्ट हुए हैं। हो सकता है कि उन्होंने बहुत कुछ बोला हो या फिर आपके बारे में बहुत कुछ बोला हो या फिर उनकी तरफ से किसी और ने बोला हो और उन्होंने आपके पे भरोसा ना किया हो, आप पे इल्ज़ाम लगाया हो। तो इस तरह से आप बहुत हर्ट हुए हैं। कुछ लोग हैं जो अपने पार्टनर से बहुत हर्ट हुए हैं। हो सकता है कि आपने अपने पार्टनर के लिए अपनी फैमिली को भी छोड़ दिया हो, लेकिन आपके पार्टनर ने आपको ही चीट किया हो। आपने सोचा कि आप अपनी फैमिली के ख़िलाफ़ भी जाएंगे, अपनी फैमिली को छोड़ देंगे, उनसे ही बात करेंगे। आप उन पे भरोसा बहुत करते थे, आंख बंद करके भरोसा करते थे, लेकिन डियर उन्होंने आपको धोखा दिया है, उन्होंने आपको चीट किया है। और आपको लगता है कि फिर भी उसकी बातें मेरे दिल से क्यों नहीं जाती हैं, क्योंकि होता है ना कि जब नेगेटिव हो या फिर पॉजिटिव हो, जब हम उसे भूलते हैं तभी हम आगे बढ़ते हैं। तो आप भूलने की बहुत कोशिश करते हैं, उस दर्द से बाहर निकलने की कोशिश करते हैं, लेकिन फिर भी आप भूल नहीं पाते हैं। तो डियर, ईश्वर की तरफ से अगर आपको इसके लिए मैसेज दें तो आप मेडिटेशन कर सकते हैं। देखिए, मेडिटेशन भी बहुत पावरफुल होता है, वो हर परिस्थिति में जीना भी सिखा देता है, वो भी पॉजिटिव तरह से, नेगेटिव तरह से नहीं, पॉजिटिव तरह से। तो डियर, कुछ जख्म आपके ऐसे हैं जो लोग भी नहीं भर सकते। कभी-कभी होता है ना कि कुछ लोग ज़िंदगी में आते हैं, वो पहले तो बहुत कुछ पॉजिटिव करते हैं, लेकिन जैसे-जैसे वो धीरे-धीरे ज़िंदगी की बातें जान जाते हैं, बहुत कुछ जान जाते हैं, सारी मिस्ट्री ख़त्म हो जाती है, तो वो उन सब चीज़ों को एक मुद्दा बना करके ट्रोल करते हैं। पहले तो ऐसा दिखाते हैं कि वो बहुत समझते हैं, लेकिन बाद में सारी चीज़ें ख़त्म हो जाती हैं। तो कुछ लोगों की ज़िंदगी में ऐसा हो रहा है, हो सकता है कि आपने ज़िंदगी की नई शुरुआत की हो, लेकिन उस बात की वजह से आपकी जो नई शुरुआत थी वो भी ख़राब हो गई। तो डियर, आप बहुत हर्ट हो रहे हैं, बहुत तकलीफ़ हो रही है आपको। तो इसके लिए तो आपको मेडिटेशन करना चाहिए, क्योंकि जब हम किसी चीज़ को ख़त्म करने के लिए किसी और चीज़ का सहारा लेते हैं ना, तो भी सही नहीं होता है। हमें किसी चीज़ को ख़त्म करने के लिए किसी का सहारा नहीं लेना चाहिए। आप मेडिटेशन कर सकते हैं, जिससे आपको अंतर आत्मा से बहुत सुकून मिलेगा, खुद से सुकून मिलेगा, किसी दूसरे के सहारे की ज़रूरत नहीं है। क्योंकि जब हम किसी दूसरे के सहारे से चलते हैं ना, तो फिर से हम अकेले ही हो जाते हैं, फिर से हम टूट ही जाते हैं और उससे कई गुना ज़्यादा टूट जाते हैं। तो डियर, इसके लिए आपको तो मेडिटेशन करना होगा। मेडिटेशन कर कर के आपकी जो हीलिंग है वो हील होगी। जो आप बहुत टूटे हुए हैं उससे आप हील होंगे। आपकी अंतरात्मा में जो चोट लगी है, आपको जो तकलीफ़ है, वो सब हील होगी, सब ठीक होगा। तो आप डियर इसके लिए मेडिटेशन करें। और आप उन्हें भूल इसलिए नहीं पाते हैं क्योंकि उन्होंने आपको बहुत तकलीफ़ दी है। उन्होंने जितनी आपको तकलीफ़ दी है उससे आज भी आपको चोटें, आज भी तकलीफ़ें मिल ही रही हैं। हो सकता है कि उन्होंने आपको बहुत कुछ उल्टा सीधा बोला हो, ब्लैकमेल किया हो, तो उसके वजह से आपने बहुत कुछ किया हो, या फिर हो सकता है कि उनके वजह से आप अपनी फैमिली को ना समझते हो, अपनी फैमिली को छोड़ दिया हो, तो आपकी फैमिली भी आपको ट्रोल कर रही हो, या फिर हो सकता है कि समाज के लोग जो होते हैं वो लोग बहुत ट्रोल करते हैं। उस बात की वजह से समाज के लोग, रिलेटिव आपको सुनाते हों, बहुत कुछ बोलते हों। आप होता है ना कभी-कभी कोई ऐसी बात हो जाती है तो बहुत सारे लोग बहुत कुछ सुनाते हैं, बहुत कुछ बोलते हैं। तो इस तरह की बात तो आपकी ज़िंदगी में हो रही हो तो इसलिए आप बहुत ज़्यादा हर्ट हो रहे हैं। इस वजह से भी आप उन्हें भूल नहीं पाते हैं क्योंकि वो बात, वो रिश्ता ख़त्म हो गया, लेकिन उससे जुड़ी हुई बातों ने अभी तक आपका पीछा नहीं छोड़ा है। और वो जो हैं, जो जिनके लिए आप ये रीडिंग देख रहे हैं डियर, वो भी आपके बारे में बहुत कुछ नेगेटिव बोलते हैं, वो भी आपके बारे में बहुत कुछ नेगेटिव बोलते हैं और उनके जो लोग हैं वो भी नेगेटिव बोलते हैं। तो कहीं ना कहीं उनकी लाइफ में भी आपकी बातें चल रही हैं, लेकिन उन्हें कोई नेगेटिव नहीं बोल रहा है क्योंकि उन्होंने दिखाया आपको नेगेटिव है, इसलिए आपको हर कोई बोलता है तो आपके पास वो एनर्जी आ जाती है और जिससे आप बहुत ज़्यादा टेंशन में आ जाते हैं और आपको उनकी याद आ जाती है। आप ना चाह के भी उनके बारे में सोचते हैं कि नेगेटिव तरह से ही सोचते हो, लेकिन फिर भी आपको उनकी याद आती है क्योंकि वो भी आपके लिए एक एनर्जी क्रिएट करते हैं। वो नेगेटिव हो लेकिन वो आपके लिए एक एनर्जी क्रिएट करते हैं जिससे आपको उनकी अचानक से याद आ जाती है, उनके दिए हुए दर्द की याद आ जाती है, उनके दिए हुए धोखे की याद आ जाती है, जिसकी वजह से आप उन्हें भूल नहीं पाते हैं, उनकी बातों को भूल नहीं पाते हैं। तो डियर, आप खुद को हील करें, अपनी तकलीफ़ों को ख़त्म करें, आगे बढ़े ज़िंदगी में, लोगों की बातों पे कम ध्यान दें क्योंकि लोग तकलीफ़ देते हैं लेकिन साथ कभी नहीं देते हैं। तो इसलिए डियर, आप उनकी बातों पे भी थोड़ा कम ध्यान दें। और आपके लिए एंजल्स का एक मैसेज देख लेते हैं क्योंकि आपकी एनर्जी बहुत ज़्यादा सैड वाली है, तो आपके लिए एक एंजल्स का मैसेज देख लेते हैं कि आपको क्या करना चाहिए, अपनी ज़िंदगी में आपको क्या करना चाहिए। प्लीज़ एंजल्स बताइए इनको क्या करना चाहिए, इनके लिए मैसेज आपका क्या है।
आपकी एनर्जी अभी बिल्कुल ऐसी है, आप बिल्कुल हेल्पलेस महसूस कर रहे हैं, जैसे आपको लगता है कि कोई भी आपकी ज़िंदगी में नहीं है, कोई भी आपको समझने वाला नहीं है। लेकिन एंजल्स की तरफ से आपके लिए मैसेज है कि अभी आप जितना हो सके तो डॉगियों के साथ वक्त बिताइए या फिर छोटे बच्चों के साथ वक्त बिताइए। कहीं पे छोटे बच्चे हों आप उनसे बात करिए या फिर डॉगियों के बात करिए, डॉगियों के साथ रहिए, डॉगियों को कुछ खाने को दीजिए और उनके साथ मतलब वक्त बिताइए थोड़ा सा, तो आपको सब कुछ अच्छा लगेगा। थोड़ा सा आप खुद को जैसे पॉजिटिव पहले करें, खुद के अंदर थोड़ी सी खुशी वाला वक्त लेके आएँ जिससे आपको सब कुछ अच्छा लगे। फिर इसके बाद आप पॉजिटिव हो जाएंगे, आप अपने लिए कुछ करेंगे, उससे आपको बहुत कुछ पॉजिटिव ही मिलेगा। डियर, आपके लिए एंजल्स का मैसेज है कि कोई ऐसा पर्सन आपकी ज़िंदगी में आने वाला है या फिर आ चुका है, लेकिन अभी हो सकता है उन्होंने अपने दिल की बात आपसे ना बोली हो। हो सकता है कि ये आपको सोशल मीडिया से मिले हो। डियर, ये आपके साथ पॉजिटिव रहेंगे, आपकी ज़िंदगी में कैसा भी पल हो, कैसा भी पल हो, लेकिन ये आपको हमेशा सपोर्ट करेंगे और इनको आपके पास्ट से कोई मतलब नहीं होगा। जैसे कुछ लोग होते हैं ना कि जब पास्ट जान लेते हैं तो बहुत कुछ सुनाते हैं, बहुत कुछ बोलते हैं, तो डियर इन्हें आपके पास्ट से कोई मतलब नहीं होगा। ये आपका सपोर्ट करेंगे, ये हर कदम पे आपका साथ देंगे। कोई कुछ भी बोले इससे उन्हें कोई मतलब नहीं होगा, क्योंकि हो सकता है कि इन्होंने भी ऐसे लाइफ में को देखा हो, इनकी फैमिली ने देखा हो या फिर इन्होंने देखा हो, तो इन्हें इस दर्द का एहसास होगा, ये इस दर्द को समझ सकेंगे। जैसे कुछ लोग होते हैं ना कि पास्ट को जान जाते हैं तो बहुत कुछ सुनाते रहते हैं, थोड़ी-थोड़ी बात पे ट्रोल करते हैं, तो ये ऐसा नहीं करेंगे। और इन्हें कोई कितना भी आपके खिलाफ भड़काए लेकिन ये भड़केंगे नहीं। ये मेल हो या फिर फीमेल हो, ये आपका साथ ही देंगे और किसी की बातों में नहीं आएंगे। और डियर, ये बहुत जल्दी आपकी ज़िंदगी में आएंगे अगर नहीं आए हैं तो। ये हो सकता है कि आपके फ्रेंड हो जो आपको बहुत समझे, पहले आप इन्हें ना समझते हो लेकिन ये अब आपसे धीरे-धीरे प्यार करने लगेंगे। बहुत कुछ इनके दिल में आपके लिए रहेगा और ये आपसे लेकिन बोलेंगे नहीं। कुछ लोग हैं जो अपने पार्टनर को चाहते हैं कि भूल जाएं, वो सोचते हैं कि मतलब पार्टनर नहीं, मतलब ऐसे बोल सकते हैं कि उनकी लाइफ में कोई है, जैसे आपकी लाइफ में कोई है और आप किसी और को देख करके बहुत खुश होते हैं, किसी और से बात करके बहुत पॉजिटिव महसूस करते हैं। कोई ऐसा पर्सन आपकी ज़िंदगी में आया है, आपके जो पर्सन हैं, जो आपके पार्टनर हैं, वो भी बहुत अच्छे हैं, लेकिन कोई ऐसा पर्सन आपकी ज़िंदगी में आया है जिसे देख करके आप बहुत पॉजिटिव महसूस करते हैं, बहुत अच्छा लगता है, आपको लगता है कि इनसे काश बात हो जाए, बहुत ज़्यादा ही पॉजिटिव महसूस करते हैं। हो सकता है कि आपकी शादी भी हो गई हो, लेकिन फिर भी कोई आपकी ज़िंदगी में ऐसा आया हो जिसे देख करके आपको बहुत पॉजिटिव फील होता है। आप उनसे
बात करना चाहते हैं, उनके बारे में सोचते बहुत हैं। आपको लगता है कि भूलना चाहते हैं, भूल क्यों नहीं पाते हैं? ऐसा क्या रिश्ता, ऐसा क्या कनेक्शन है, आप उनकी तरफ एक चिम्मक की तरह, जैसे एक मैग्नेटिक पावर की तरह खींचते चले जाते हैं। आप उनके बारे में सोचते हैं, आप उनके टाइम के हिसाब से उन्हें देखने के लिए खड़े रहते हैं। अगर वो आपको दिख जाते हैं तो जैसे लगता है कि सारी खुशियाँ मिल गई, सारे जहान की खुशियाँ आपको मिल गई। अगर वो नहीं दिखते हैं तो सारा गम आपको मिल गया। मतलब बहुत कुछ आप सोचते हैं। तो हो सकता है कि पहले आप मैरिड हो, अब आपका रिश्ता ख़त्म हो गया हो या फिर किसी के साथ रिश्ते में हो आप, लेकिन फिर भी आपकी ज़िंदगी में कोई ऐसा पर्सन आया हो, या फिर हो सकता है कि आपके पार्टनर हो, आपके बच्चे भी हो, लेकिन फिर भी अब आपकी ज़िंदगी में कोई ऐसा पर्सन आया है जिसे देख करके आपको सुकून मिलता है। ऐसा लगता है कि पहली पहली बार वाला प्यार हुआ है। तो डियर, आप इनको देख करके बहुत पॉजिटिव महसूस करते हैं, बहुत अच्छा लगता है आपको, और आपको लगता है कि ऐसा क्या है जो भूल नहीं पाते हैं, ऐसा क्या है जो उसकी याद रहती है, ऐसा क्या है। हो सकता है कि वो सोशल मीडिया पे भी हों तो आप उनके वीडियो, आप उनके फ़ोटोज़ एक बार नहीं कई बार देखते हो और आपका मन ना भरता हो। तो डियर, आप सोचते कि ऐसा क्या है, ऐसा क्यों हो रहा है मेरे साथ, मेरे पर्सन जो हैं वो भी बहुत अच्छे हैं, वो आपको समझते होंगे। अगर जिनके नहीं समझते हैं तो आपको लगता है कि आप इनको छोड़ करके किसी और के साथ रिश्ते में आगे बढ़ सकते हैं, लेकिन जो आपको अच्छे लगते हो सकता है वो मैरिड हों, लेकिन फिर भी आप उन्हें देख करके बहुत सुकून महसूस करते हैं। कितनी भी तकलीफ़ हो आपकी लाइफ में, लेकिन आप उन्हें देख करके बहुत सुकून, बहुत पॉजिटिव महसूस करते हैं। तो डियर, वो ऐसा इसलिए होता है क्योंकि ये आपके ट्विन सोल हैं, ये आपके ट्विन सोल हैं। हो सकता है कि ये आपको बहुत देर से मिले हो, इनकी भी शादी हो गई हो, आपकी भी शादी हो गई हो, आपके बच्चे भी हों, इनके भी बच्चे हों, लेकिन अब आपको इनके साथ बहुत पॉजिटिव वाला कनेक्शन महसूस हो रहा है जो आपको आज तक किसी के साथ नहीं हुआ। आपको लगता है जितना ये आपको समझते हैं इतना कभी किसी ने आपको नहीं समझा। जितना भी आपने इनके लिए नहीं किया उससे कई गुना ज़्यादा आपने लोगों के लिए किया है, उनकी केयर की है, उन्हें बहुत समझा है, उन्हें बहुत प्यार दिया है, उन्हें बहुत सपोर्ट किया है, लेकिन फिर भी इनकी तरह आपको किसी ने नहीं समझा है, इनकी तरह प्यार आपको किसी के साथ नहीं महसूस हुआ है। तो डियर, आप अपने बारे में जो सोच रहे हैं कि आप इनकी तरफ क्यों खींच रहे हैं, आप ज़्यादा ध्यान नहीं देना चाहते, आप इनसे ज़्यादा सोचना नहीं चाहते, फिर भी ऐसा क्यों हो रहा है? तो वो इसलिए हो रहा है क्योंकि ये आपके सोल का ही पार्ट है। आप फेमिनाइन एनर्जी भी हो सकते हैं, मस्कुलाइन एनर्जी भी हो सकते हैं। तो डियर, ये आपकी ही सोल है, आपकी ही सोल का हिस्सा है। आ, आप ट्विन सोल जर्नी में हो सकते हैं। जो लोग ट्विन सोल रिश्ते में होते हैं उनका इस दुनिया में आखिरी जन्म होता है, वो फिर स्पिरिट बन जाते हैं, दोनों सोल मिलकर के स्पिरिट बन जाते हैं। तो डियर, हो सकता है कि ये आपके सोलमेट हो, हो सकता है ये आपके ट्विन हो,
डियर, ये आपका ट्विन हो सकते हैं, इसलिए आप इनकी तरफ इतना खिंचाव महसूस करते हैं, क्योंकि जब एक सोल से दूसरी सोल मिलती है तो अपने आप ही कुछ जाना जाना सा लगता है। ऐसा लगता है कि इस जन्म का नहीं, कई जन्मों का रिश्ता है, कई जन्मों से जानते हैं, कुछ अपना सा महसूस होता है। ज़्यादा बात नहीं की लेकिन फिर भी बहुत कुछ जाना जाना सा लगता है। तो डियर, वो ऐसा महसूस इसीलिए होता है क्योंकि इस जन्म का नहीं, कई जन्मों का रिश्ता होता है, कई जन्मों का रिश्ता होता है और ये आपके सोल के हिस्सा होते हैं, आपका ही आपका ही काउंटर पार्ट आपका ही काउंटर पार्ट होते हैं। इसीलिए डियर आपको इतना खिंचाव महसूस होता है, इतना आप इनके बारे में सोचते हैं। अगर डियर आप चाहते हैं कि सब कुछ बैलेंस हो, एनर्जी बैलेंस हो, तो इसके लिए डियर आपको मेडिटेशन करनी पड़ेगी, आपको मेडिटेशन करना पड़ेगा। अगर आप मेडिटेशन करेंगे तो सब कुछ पॉजिटिव हो जाएगा और आपकी एनर्जी चेंज भी होती रहती है। इनके मिलने के बाद आपकी एनर्जी चेंज होती है। कभी आप बहुत ज़्यादा टेंशन में हो जाते हैं, कभी आप बहुत ज़्यादा खुश हो जाते हैं, कभी आपको पता नहीं चलता कि अचानक से ये इस तरह से क्यों होता है। तो वो इसलिए होता है क्योंकि जो आपके ट्विन हैं, अगर उनकी ज़िंदगी में बहुत खुशी है तो अचानक से आपको बहुत खुशी महसूस होने लगेगी। अगर वो किसी चीज़ से तकलीफ़ में है, किसी चीज़ से दुखी हैं, तो आपको अचानक से कुछ भी अच्छा नहीं लगेगा। आपका आपका मूड आपको पता नहीं चलेगा कि कब अच्छा हो जाता है, कब बुरा हो जाता है, कब खुश रहता है, कब दुखी रहता है, आपको समझ में नहीं आएगा। वो इसलिए वो इसलिए आपको समझ में नहीं आएगा क्योंकि जो आपके ट्विन के साथ होगा वही आपके साथ होगा। उनकी एनर्जी आपको मिरर करेगी, जो उनके साथ होगा वो आपके साथ होगा। तो डियर, आप ट्विन सोल रिश्ते में हैं, इसीलिए आप इन्हें भूल नहीं पाते हैं। और ये जब आपकी ज़िंदगी में आएंगे या फिर आ चुके हैं तो आपको स्पिरिचुअल जर्नी से ये जोड़ेंगे। आप इनके आते ही बहुत ज़्यादा स्पिरिचुअल हो जाएंगे, आपको दुनिया देखने का नज़रिया बदल जाएगा, हर किसी की तकलीफ़ महसूस होगी, हर किसी का दर्द आपको महसूस होने लगेगा। जैसे बहुत सारे लोग होते हैं जानवरों के दर्द को महसूस नहीं करते, वो आपको महसूस होने लगेगा। आपको लगेगा कि ऐसा क्यों कर रहे हैं, ऐसा नहीं करना चाहिए, उनको भी तकलीफ़ होती है, उनको भी दर्द होता है। तो बहुत सारी चीज़ें आपके अंदर चेंज होने लगेंगी, पॉजिटिव चेंजेस होने लगेंगे। आप बहुत ज़्यादा मेडिटेशन करने लगेंगे, आप उनसे बात करने के लिए मेडिटेशन करने लगेंगे। हो सकता है कि आप टैरोट से जुड़ जाएँ, इसी तरह से गॉड गाइडेंस से जुड़ जाएँ और आपको पता चले कि आपको मेडिटेशन करना होगा। हो सकता है कि आपको बहुत सारी चीज़ें पता भी हों, आप करते भी हों। तो डियर, हो सकता है आप उनके वजह से मेडिटेशन करने लगे, उन्हें लव वाइब्रेशन भेजने लगे, बहुत कुछ पॉजिटिव सा करने लगेंगे। तो डियर, उनके आने से आपकी ज़िंदगी में बहुत कुछ पॉजिटिव चेंजेस आएंगे, स्पिरिचुअल चेंजेस आएंगे, आप अपनी ज़िंदगी में आगे बढ़ेंगे, सक्सेस की तरफ बढ़ेंगे। डियर, इनके आने से आपकी ज़िंदगी में बहुत कुछ पॉजिटिव चेंजेस होंगे। और जो इनकी करंट फीलिंग्स है, अगर आपके लिए बोलें तो इनकी करंट फीलिंग्स अभी कुछ खास नहीं है, इसलिए क्योंकि जो मस्कुलाइन होते हैं, जो मतलब ट्विन सोल जर्नी में होते हैं, उनके पार्टनर की जो फैमिली होती है वो बहुत कार्मिक होती है। उनकी फैमिली जो होती है वो बहुत कार्मिक होती है, वो जिम्मे वो जिम्मेदारियों से बहुत घिरे होते हैं। अपनी जिम्मेदारियों पे तो कम ध्यान देते हैं, लेकिन अपनी फैमिली, अपने ऊपर तो बहुत। जो आपके पार्टनर होंगे जिनके लिए आप ये रीडिंग देख रहे हैं, वो अपनी जिम्मेदारियों पे अपने लिए तो बहुत कम करते होंगे, लेकिन अपनी फैमिली की जिम्मेदारियों को बाखूबी निभाते होंगे। कुछ भी हो लेकिन अपनी फैमिली के लिए बहुत कुछ करते होंगे, अपनी फैमिली के बारे में ही सोचते होंगे। लेकिन जो इनकी फैमिली है वो कार्मिक हो सकती है, वो इन पे कम ध्यान देती होगी, वो इनके बारे में कम सोचती होंगे। हो सकता है कि आप ट्विन सोल रिश्ते में ही हो, जो आपके पार्टनर हो वो ऐसे ही हो, उनसे आपकी बात कम होती हो, लड़ाई हो जाती हो, आप उन्हें बहुत समझाते हो कि अपने लिए भी कुछ किया करो, अपने लिए भी जिया करो, अपनी फैमिली के बारे में ही सोचते हो, ये अच्छी बात है, लेकिन अपने लिए भी कुछ सोचा करो, अपने लिए भी कुछ किया करो। लेकिन इन्हें क्या लगता होगा कि नहीं, अपने लिए क्या करना, अपनी फैमिली के लिए बहुत कुछ। लेकिन डियर ये आपसे बोलते होंगे कि अपने लिए क्या करना, अपनी फैमिली के लिए करते हैं ना, मेरी फैमिली बहुत खुश हो जाएगी, उनके लिए ही सब कुछ करना है, उनके लिए ही जीना है, उनके लिए ही मरना है, हर चीज़ ये अपनी फैमिली के लिए करते होंगे। लेकिन जो इनकी फैमिली है वो हो सकता है कार्मिक हो, वो इनकी खुशियों पे ज़्यादा ध्यान ना देती हो, इन्हें क्या हो रहा है, इनको क्या नहीं हो रहा है, इन्हें फ़र्क पड़ रहा है, इनको फ़र्क नहीं पड़ रहा, इससे उन्हें कोई मतलब नहीं, लेकिन उनकी जो ख्वाहिशें हैं वो पूरी होनी चाहिए। तो डियर इनकी जो कार्मिक फैमिली है वो इनको अपने इशारों पे नचाना चाहती है। वो चाहती है कि ये ज़िंदगी भर सिर्फ उनकी सुने और इनकी शादी वो अपनी मर्ज़ी से करवाना चाहती है। तो हो सकता है कि ये आपसे बात भी ना कर रहे हों, हो सकता है कि आपसे बात ना कर रहे हों। अगर आप इनसे शादी की बात करते हो तो ये गुस्सा हो जाते हो, आपसे बात ना करते हो, आपको जवाब ना देते हो। तो डियर ये मजबूर भी हो सकते हैं, ये मजबूर भी हो सकते हैं। अगर इनकी करंट फीलिंग की बात करें, अगर ये आपसे बात नहीं कर रहे हैं, आपके पार्टनर हैं, तो डियर ये बहुत मजबूर हैं, अपनी फैमिली के हाथों बहुत मजबूर हैं। इनकी फैमिली ने हो सकता है इनको धमकी दिया हो कि अगर ये अपनी मर्ज़ी का करेंगे तो फिर वो इनसे रिश्ता ख़त्म कर देंगे, या तो फिर बहुत नेगेटिव धमकी दी हो, इस वजह से ये डियर आपसे बात ना कर रहे हो। लेकिन ये बहुत मजबूर हैं, बहुत सैड एनर्जी में हैं। ये आपसे बात करना चाहते हैं लेकिन किसी चीज़ का वादा नहीं करना चाहते हैं। इन्हें एक डर भी लगता है कि अगर ये आपसे बात करेंगे तो फिर आप इनकी वजह से अपनी ज़िंदगी में आगे नहीं बढ़ पाएंगे, और ये बिल्कुल नहीं चाहते कि इनकी वजह से आपकी ज़िंदगी में कुछ नेगेटिव हो। इस वजह से डियर ये खुद को बुरा साबित करके आपकी ज़िंदगी से दूर भी जाना चाहते हैं। लेकिन ये आपसे प्यार बहुत करते हैं, आपके बारे में सोचते हैं, आपसे बहुत कुछ बोलना चाहते हैं, इनके मन में है लेकिन ये बोल नहीं पाते हैं।
कभी-कभी क्या होता है कि जो लोग हमें बहुत हंसते हुए दिखते हैं पर वो अंदर से बहुत टूटे हुए लोग होते हैं, तो ये उसी में से हैं। ये अपनी फीलिंग्स को बहुत हाइड करते हैं, अपनी फीलिंग्स को ज़्यादा नहीं बताते होंगे, क्योंकि ये अपनी फीलिंग्स को हाइड करना बहुत खूबी जानते हैं। इन्हें अपनी फीलिंग्स हाइड करना बहुत अच्छे से आता है। इनके दिल में अगर बहुत प्यार भी होगा, बहुत कुछ होगा भी, लेकिन ये फिर भी ऐसे दिखाएंगे कि नहीं मेरे दिल में तो कुछ भी नहीं है, मेरे दिल में तो कोई ऐसी बात नहीं है। ये आपके क्रश हों या फिर ये आपके आसपास रहते हों, आपको लगता हो कि हाँ ये हो सकता है कि आपसे प्यार करते हों, लेकिन डियर इन्हें ऐसा भी लगता है कि कहीं ऐसा तो नहीं कि ये आपके काबिल ना हो, ये आपके काबिल ना हो, आप इनसे मना कर दें तो इन्हें लगता है कि फिर बहुत सारी चीज़ें बिगड़ जाएंगी, इनका ईगो है जो हर्ट हो जाएगा, थोड़ा सा है, इन्हें लगता है कि नहीं आप मना कर देंगे तो फिर बात बिगड़ जाएगी। कुछ लोगों के क्रश हो सकते हैं। तो डियर आपको लगता है कि आप इन्हें भूल क्यों नहीं पाते, क्योंकि ये भी आपके बारे में बहुत कुछ सोचते हैं, बहुत कुछ सोचते हैं। हो सकता है कि आपको ये सोशल मीडिया पे मिले हो, हाल फिलहाल में मिले हों, तो डियर ये आपके बारे में बहुत सोचते हैं, आपसे मिलना चाहते हैं, आपको सरप्राइज़ देना चाहते हैं, आपसे बातें करना चाहते हैं, आपके साथ ये ज़िंदगी जीते हैं ख्वाबों में। जैसे एक होता है ना कि इमेजिन करना, तो इस तरह से ये आपके साथ इमेजिन करते हैं, ख्वाब वाली ज़िंदगी जीते हैं, ख्वाब वाली ज़िंदगी जीते हैं ये आपके साथ। डियर ये आपके लिए बहुत पॉजिटिव फील करते हैं, बहुत कुछ पॉजिटिव बोलते हैं, लेकिन ये सिर्फ ख्वाबों में, सिर्फ अकेले में, सिर्फ आपको इमेजिन करके आपसे बोलते हैं, फील करते हैं ये हर एक चीज़ में आपको। डियर ये आपसे बहुत प्यार करते हैं, इसीलिए ये आपको बहुत याद आते हैं। ये आपसे दूर नहीं हो पाते हैं, जैसे आप इनकी यादों से दूर होना चाहते हैं लेकिन ये आपसे दूर नहीं जाते, इनकी यादें आपसे दूर नहीं जाती है। वो इसीलिए क्योंकि ये बहुत स्ट्रॉन्ग तरीके से आपको मैनिफेस्ट कर रहे हैं। इन्हें लगता है, इन्हें ये नहीं हो सकता है कि इन्हें पता हो कि मैनिफेस्ट क्या होता है, नहीं, लेकिन जो नेगेटिव सोचते हैं इंसान या पॉजिटिव सोचते हैं तो वो जाने अनजाने हर चीज़ मैनिफेस्ट करते हैं। सोचना ही बहुत बड़ा मैनिफेस्टेशन है, आप ये समझ लीजिए। आप जैसा सोचेंगे वैसा मैनिफेस्ट होगा। तो आप इनके बारे में सोच रहे हैं, इनको आपके सपने आ रहे हैं, आपको इनके सपने आ रहे हैं, तो डियर आप दोनों ही एक दूसरे को मैनिफेस्ट कर रहे हैं। और ये आपके साथ तो कुछ ज़्यादा ही ख्वाब देख रहे हैं, ये भी आपसे बहुत प्यार करते हैं, लेकिन डियर कुछ भी शायद हो जाए ये आपसे अपने दिल की बात नहीं बोलेंगे, अपनी तरफ से नहीं बोलेंगे। अगर आप अपनी तरफ से बोल देंगे तो ये अपनी तरफ से बोल देंगे, और हो सकता है कि ये थोड़ा सा मजबूर हों। इनकी जो करंट फीलिंग्स है, हो सकता है कि ये घर में छोटे हों या फिर बड़े हों, इनके ऊपर जिम्मेदारियां बहुत हों और इन्हें लगता है कि अगर ये आपसे अपने दिल की बात बोलेंगे तो फिर बहुत सारी बातें होंगी, बहुत सारी सवाल जवाब होंगे, शायद उनका जवाब इनके पास अभी नहीं होगा। इस वजह से डियर इस वजह से डियर ये अभी आपसे अपने दिल की बात नहीं बोल रहे हैं। इन्हें थोड़ा सा टाइम चाहिए होगा, ये, ये उस टाइम के बाद शायद ये आपसे अपने दिल की बात बोलें। लेकिन डियर 99% ये आपसे बहुत प्यार करते हैं। आप इन्हें मिले या फिर ना मिले, लेकिन ये आपके साथ ख्वाब वाली दुनिया तो जीते हैं और ये रोज़ जीते हैं और ये आपके साथ पूरी ज़िंदगी जीना चाहते हैं रियल में भी, लेकिन थोड़ा सा टाइम चाहते हैं ज़िंदगी से, आपसे भी थोड़ा सा टाइम चाहते हैं कि काश उतना टाइम मिल जाए जितना इन्हें चाहिए। डियर ये आपसे प्यार बहुत करते हैं। जब वो डिवाइन टाइमिंग आ जाएगी या फिर यूनिवर्स की तरफ से सारे संदेश आ जाएंगे तो ये हिम्मत करके आपसे अपनी तरफ से बोल सकते हैं। लेकिन डियर अभी तो ये आपसे अपने दिल की बात नहीं बोल सकते हैं। अगर आप इनसे बोलेंगे तो ये हाँ बोल सकते हैं, लेकिन होता है ना कि फिर अपनी बात को बोलना कि फिर बहुत सारी चीज़ें ये सोचते हैं, ये सोचते हैं कि अगर रिश्ते में आगे बढ़ जाएंगे तो फिर शादी करना है और शायद अभी इनकी जिम्मेदारियां बहुत हैं घर वालों के लिए, तो इस वजह से ये आपसे हो सकता है किसी चीज़ का फ़ैसला अभी ना ले पाएँ, ये अपनी फैमिली के ख़िलाफ़ ना जा पाएँ, क्योंकि इनका मानना है कि टाइम पास किसी के साथ नहीं करना है, कि पहले प्यार तो कर लिया, बात भी कर लिया और सब कुछ हो गया और फिर बाद में बोल दिया कि अरे फैमिली वाले तो नहीं मानेंगे, तो ये बात इन्हें अच्छी नहीं लगती है। इन्हें लगता है कि जब फैमिली वाले ही नहीं मानेंगे तो किसी से बात करके उसके दिल के साथ क्यों खेलना। तो डियर इस वजह से ये आपसे अपने दिल की बात नहीं बोल रहे हैं। लेकिन डियर अगर सब कुछ ठीक रहा तो ये आपसे अपने दिल की बात बहुत जल्द बोल देंगे। जब इन्हें लगेगा कि हाँ ये आपके साथ ज़िंदगी भर के लिए आगे बढ़ सकते हैं तो ये आपसे अपने दिल की बात बोल देंगे और हो सकता है कि डायरेक्टली आपसे शादी के लिए बोल दें। टाइम पास वाला टाइम पास नहीं करेंगे। डियर ये आपसे प्यार बहुत करते हैं। अगर इनकी फीलिंग जो अगर आप जाने बहुत स्ट्रांग वाली तो वो ऐसी है कि आप इन्हें मिलें या फिर ना मिले, लेकिन जो प्यार है वो कभी ख़त्म नहीं होगा। कभी भी आपके प्रति इनके दिल से प्यार ख़त्म नहीं होगा। डियर ये बहुत कुछ सोचते हैं, पॉजिटिव सोचते हैं। अगर ऐसे आपके पर्सन आपकी ज़िंदगी में है, ये सोशल मीडिया से मिले हों या फिर आपको कहीं जॉब पे मिले हों, डियर ये आपके लिए बहुत पॉजिटिव है। ये कभी भी आपके साथ गलत नहीं करेंगे, ठीक है। और आपको भी ज़्यादा जल्दबाजी नहीं करनी है। अच्छा इंसान मिले या फिर बुरा इंसान मिले, लेकिन समझदारी से हर एक कदम को आगे बढ़ाना है, जल्दबाजी नहीं करना है, ठीक है। आप अपना ध्यान रखना और अपने अपनों का ध्यान रखना। कौन क्या कहता है इस बारे में बिल्कुल मत सोचना। सोचने का काम लोगों का है, लोगों को करने देना। आप तो सिर्फ पॉजिटिव रहना और मेडिटेशन करना और अपने अपनों का ध्यान ज़रूर रखना। अगर डियर आपको हमारा वीडियो पसंद आया है तो प्लीज़ हमें कमेंट करके ज़रूर बताना। आपके प्यारे प्यारे कमेंट हमें बहुत मोटिवेट करते हैं आगे और नए वीडियो बनाने के लिए। अगर डियर आप इस चैनल पर नए हैं तो आपका दिल कहता है, आपकी आत्मा कहती तो आप इस वीडियो को शेयर कर सकते हैं, लाइक कर सकते हैं, इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। ऐसा करके आप हमें मोटिवेट कर सकते हैं आगे और नए वीडियो बनाने के लिए। Jai shri Krishna.